सो, DEEPAK NITRITE का मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ, यहाँ से बहुत ही फैंटास्टिक बाइंग लेवल हुआ था और उसके बाद फिर यहाँ पर आप लोग देखोगे तो स्टॉक्स हायर लेवल गया था और हायर लेवल से वी शेप हमें फॉल भी यहाँ पर देखने को मिला हुआ था, राइट। अब यहाँ पर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पर एक एडिशनल ये है कि life insurance corporation acquire additional stake in DEEPAK NITRITE, दो दिन पहले का ही न्यूज़ है, ठीक है। आ, दो परसेंट स्टेक्स बढ़ाया है दोस्तों, ठीक है। सो, अब यहाँ पर जैसे कि मैं चार्ट का स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करता हूँ तो ये स्टॉक्स हमेशा मेरा सबसे फेवरेट स्टॉक रहा है। क्यों? क्योंकि ये मेरी चैनल का सबसे पहला मल्टी बैगर स्टॉक था। 2019 में मैंने ये स्टॉक रिकमेंडेशंस दिया था समवेयर अराउंड 275 रुपीज़ और वहाँ से ये स्टॉक्स ऑलमोस्ट आप देखोगे तो कितना गया था, 3000 रुपीज़ तक गया था। सो 10 बैगर 10x, right. तो इसीलिए ये स्टॉक्स हमेशा मेरा पसंदीदा और फेवरेट स्टॉक रहा है। बट मैंने आपको पिछली बार भी काफ़ी बार बताया था कि जैसे ही ऐसा वी शेप रैली हो जाता है उसके बाद स्टॉक कंसोलिडेट मोड में चला जाता है, ठीक है। 2-3 साल कंसोलिडेट मोड में चलता है और वापस से फिर बढ़ना स्टार्ट करता है। तो अभी भी यहाँ पर जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देख रहा हूँ, अभी भी ये स्टॉक्स एक रेंज बाउंड कैटेगरी में घूम रहा है कि ऊपर की साइड में 2400 और लोअर साइड्स में 1700। तो ये रेंज में ये स्टॉक घूम रहा है। तो जब भी रेंज में स्टॉक घूमता है ना, तो लोअर रेंज में जब भी स्टॉक्स आता है वहाँ पर हमें बाइंग करने का सोचना चाहिए, ठीक है। अभी रिसेंटली 2 वीक्स में भी अगर हम देखें तो हायर लेवल से कितना करेक्शन हो चुका है, 16% का करेक्शन हो गया है, ठीक है। सो अब यहाँ पर जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर मुझे देखने को मिल रहा है, यहाँ से बाइंग बहुत ही सॉलिड हुआ था। तो अगर आने वाले दिनों में 1955 रुपीज़, अभी चल रहा है 1943 रुपीज़, 1955 रुपीज़ के ऊपर जैसे ही ट्रेड करना चालू करता है, हमें आने वाले दिनों में 2100, 2150 तक के हायर लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। सो कंफर्मेशन लेवल के ऊपर किसी को भी बाय करना है तो आप ज़रूर से बाय कर सकते हो। और DEEPAK NITRITE के अंदर जैसे कि मैंने बताया वो एक रेंज बाउंड कैटेगरी में घूम रहा है, तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से अगर आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है तो मैं क्या सजेशंस दे रहा हूँ, जो करंट मार्केट प्राइस है one thousand nine hundred and forty three rupees, यहाँ पर ही at least thirty percent quantity buy कर लो और पर बाकी का सेवेंटी परसेंट क्वांटिटी आपको बाय करना है समवेयर अराउंड 1800 से 1850 की रेंज में, 1800 से लेकर 1850 की रेंज में। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको उस टाइम पे एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा, वो है 1700 का। सो DEEPAK NITRITE के अंदर लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी बाइंग करना हो तो कर सकते हो और ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव भी काम करना हो तो ज़रूर से कर सकते हो। 1955 एकदम ध्यान से आप लोग देखिएगा, जो लेवल्स बताया है उस लेवल के ऊपर प्राइस एक्शन ज़रूर से आप लोग देखिएगा दोस्तों।